हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Shweta. Welcome to my channel Shweta's kitchen and lifestyle. तो चलिए आज बनाते हैं बहुत ही प्यारा सा, बहुत ही अलग सा डिज़ाइन। आज मुझे तीन केक बनाना है, हाफ के जी का तीनों केक है, जिसमें से एक की वीडियो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। सिक्स इंच के केक टिन में मैंने रिफाइंड ऑयल लगा लिया है अच्छे तरीके से। रिफाइंड ऑयल को अच्छी तरीके से लगाने के बाद आप मैदे की डस्टिंग भी कर सकते हैं। मैं इसमें पार्चमेंट पेपर बिछा लूँगी। अगर आपके पास बटर पेपर या पार्चमेंट पेपर है तो आप उसका यूज़ ज़रूर करें। इसी तरीके से मैंने तीनों केक टिन रेडी कर लिया है। हाफ के जी का केक है, इसलिए मैंने यहाँ पे एक कप प्रीमिक्स लिया है। वनीला प्रीमिक्स यूज़ कर रही हूँ मैं। इसमें मैं आधा कप के बराबर पानी डालूँगी और वन टीस्पून के बराबर मैं इसमें रिफाइंड ऑयल डालूँगी और इसे अच्छी तरीके से हैंड ब्लेंडर से मिक्स कर लूँगी। तीनों केक का एक साथ बैटर मैं बना सकती थी, लेकिन मुझे तीन अलग अलग वीडियो बनाने थे जो कि Shweta's kitchen and lifestyle और कुकिंग बेकिंग दोनों पे आपको मिल जाएगी। तीनों का अलग अलग मुझे वीडियो बनाना था, इसीलिए मैंने अलग अलग प्रीमिक्स को मिक्स किया। इस तरीके से प्रीमिक्स को मैंने मिक्स कर लिया है। आप देख सकते हैं ये हल्का सा फ्लफी दिखने लगा है और वाइटनेस थोड़ा आ गया है, यानी कि हमारा केक का प्रीमिक्स जो है वो बिल्कुल परफेक्ट रेडी हो चुका है। बैटर अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है। ओटीजी को मैंने 160 डिग्री पे प्रीहीट कर लिया है और 160 डिग्री पे ही मैं इसे 35 मिनट के लिए बेक करूँगी। तीनों केक के लिए एक ही साथ मैं यहाँ पे व्हिपिंग क्रीम को व्हिप्ड कर रही हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पे तीन कप व्हिपिंग क्रीम यूज़ किया है। पहले इसे मीडियम टू लो पे ही व्हिप करेंगे और उसके बाद जब थोड़ा सा वॉल्यूम आने लगे इसमें तो आपको स्पीड को हाई कर देना है। हाई स्पीड पे इससे अच्छी तरीके से बीट कर लेंगे। आप देख सकते हैं कि ये अब होने ही वाला है। व्हिपिंग क्रीम की वीडियो मेरे चैनल पे है, जिसमें बहुत सारे सवालों के आपके जवाब मैंने दिए हैं। आप वहां से परफेक्ट व्हिपिंग क्रीम कैसे व्हिप्ड करते हैं तो आप देख सकते हैं। अंगूर के मौसम में अंगूर वाला केक ना बने, इसलिए आज मैं अंगूर वाला केक बनाने वाली हूँ। ये mix fruit cake है, इसलिए मैंने यहाँ पे काले वाले और हरे वाले दोनों अंगूर ले लिए हैं, साथ में कीवी, स्ट्रॉबेरी और पाइनएप्पल भी लिए हैं। cakebake हो चुका है और अच्छी तरीके से ठंडा हो चुका है, इसीलिए मैं अब इसे कट करूँगी, जिसके लिए मैंने नीचे का पहले लेयर हटा दिया है ब्राउन वाला, और ऊपर का भी लेयर मैं ब्राउन वाला हटा दूँगी।
अब मैं इसे थ्री लेयर में कट कर लूँगी। अब जब यहाँ तक आपने वीडियो देख ही लिया है तो चलिए अब वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। और पूरी वीडियो देखने के बाद अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा दें ताकि आपको नई नई मेरी आने वाली वीडियो जल्दी से जल्दी मिल जाए। यहाँ पे मैं क्रम कोट करने के लिए थोड़ा सा क्रीम निकाल रही हूँ, साथ में ट्रोपोलाइट का पाइनएप्पल अरोमा इसमें डाल रही हूँ। डालकर मिक्स कर लूँगी क्योंकि मिक्स फ्रूट है और इसमें ट्रोपोलाइट का मैं पाइनएप्पल अरोमा हमेशा यूज करती हूँ। ये आपके पास भी होना चाहिए, अगर आप होम बेकर हैं तो इस तरीके का छोटा छोटा अरोमा आप ले लें। अगर आप क्रश और अरोमा के साथ भी केक बनाते हैं तो केक काफ़ी टेस्टी बनेगा। मैंने फर्स्ट लेयर को अच्छी तरीके से जूस मिक्स पानी से सोक कर लिया है। मैं हमेशा Fresh Fruit या फिर फ्रूट वाले जो केक बनाती हूँ उसमें जूस का यूज़ कर लेती हूँ अगर मेरे पास अवेलेबल होता है तो, लेकिन डायरेक्ट पूरा जूस नहीं यूज़ करती हूँ क्योंकि ज़्यादा मीठा हो जाता है, इसीलिए मैं थोड़ा सा उसमें पानी मिक्स करके यूज़ करती हूँ। आप नॉर्मल वाटर या शुगर सिरप से भी इसे सोक कर सकते हैं। इस पर मैंने स्ट्रॉबेरी, कीवी और काले अंगूर, हरे अंगूर सारे मैंने इस पे डाल दिए हैं। साथ ही पाइनएप्पल के जो टुकड़े थे वो भी मैंने इस पे अच्छी तरीके से डालने के बाद एक लेयर क्रीम का हल्का सा लगाया है क्योंकि नेक्स्ट जो लेयर है इस पे आसानी से चिपक पाए। इसको साइड से मैं स्मूथ करती जा रही हूँ और ऊपर में भी मैंने सोक कर लिया है ऊपरी लेयर को और उसके ऊपर भी मैंने क्रश लगा दिया है। मैं हमेशा महाराज का जो क्रश होता है वो यूज़ करती हूँ। पाइनएप्पल क्रश यहाँ पे यूज़ किया है, पाइनएप्पल अरोमा भी इसमें यूज़ किया है। क्रम कोट हो चुका है, अब मैं इसे बोर्ड पे शिफ्ट कर दूँगी और 10 मिनट के लिए इसे फ्रिज में मैंने छोड़ दिया था सेट होने के लिए। फाइनल आइसिंग करने से पहले क्रीम को अच्छी तरीके से मिक्स कर लें, इससे आइसिंग अच्छी होती है। जितनी क्रीम की ज़रूरत हो उतना ही क्रीम आप बाहर रखें, बाकी बचे हुए सारे क्रीम को आप ढककर फ्रिज में हमेशा रखें। आपसे अगर अच्छी आइसिंग नहीं हो पा रही है, प्रॉपर नहीं हो पा रही है, तो आप आइसिंग करने के बाद हल्का सा पैलेट नाइफ को गीला कर लें और उसके बाद उससे स्मूथ कर लें। बहुत ही अच्छी आइसिंग हो जाती है, परफेक्ट होगी आइसिंग।
दोस्तों, मैं प्रोफेशनल बेकर नहीं हूँ, ना ही मैंने कहीं से सीखा है। मैंने ये प्रैक्टिस से ही सीखा है, इसलिए इस को करने में आपको सबसे इम्पोर्टेंट है कि आपको जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना अच्छा आप फिनिशिंग दे पाएंगे। यहाँ पे थोड़े से क्रीम में मैंने कलर मिक्स किया है और मैं रोज़ पेटल के नोज़ल से इसकी डेकोरेशन करने वाली हूँ। इस तरीके से चारों तरफ घुमाते हुए और डिज़ाइन बनाना है, लेकिन आप देख सकते हैं कि इसमें थोड़ा क्रैक आ रहा है, तो मैंने क्रीम को फिर से पाइपिंग बैग से निकाल कर हल्का सा पानी उसमें डाला, मिक्स किया और उसके बाद इसे अच्छी तरीके से स्मूथ किया और उसके बाद फिर मैंने बाकी नीचे की तरफ डिज़ाइन बना दिया है। और टूथपिक की सहायता से इस तरीके से करती जाऊंगी और डिज़ाइन हमारा रेडी हो जाएगा। अब मैं 195 नंबर के नोज़ल से इस तरीके से डिज़ाइन बनाऊंगी साइड में। इस नोज़ल से काफ़ी खूबसूरत कई तरीके के डिज़ाइन बन जाते हैं। मैं यहाँ इस तरीके का ही सिर्फ सिंपल सा डिज़ाइन करने वाली हूँ, क्योंकि मैं बीच में लगाने वाली हूँ, फ्रूट से डेकोरेट करने वाली हूँ। मैंने सारे फ्रूट्स को थोड़े से ग्लेज में डिप किया है और उसके बाद एक्स्ट्रा ग्लेज को मैंने हटा दिया है और इस तरीके से ऑरेंज, कीवी और चेरी से मैंने पहले डेकोरेट कर दिया है। और बाद में जो इस केक की डिमांड थी अंगूर वाला, तो मैंने काले वाले अंगूर को कट करके इस तरीके से डिज़ाइन बना दिया है और ये हमारा अंगूर वाला केक बनकर तैयार है, यानी mix fruit cake तैयार है। इसमें मैंने अंगूर का भी यूज किया है। ये डिज़ाइन आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। इस केक का प्राइस मैंने 500 लिया था।